मैं Nidhi, स्वागत है आपका मेरे चैनल jiwan ke rang Nidhi ke sang में। दोस्तों, सोमवती अमावस्या आ रही है तो वीडियो भी इसी बारे में है कि सोमवती अमावस्या कब है और इसका क्या महत्व है। और सोमवती अमावस्या क्योंकि अधिक मास में है, पड़ रही है, तो सब में कंफ्यूजन है कि जो लोग नए लोग हैं, जो नई जिनकी शादी हुई है या जो खुद नया मतलब पहली बार व्रत उठाना चाह रहे हैं, तो क्या वो सोमवती, इस सोमवती अमावस्या से व्रत उठा सकते हैं। दूसरा, गर्भवती महिलाएँ अगर व्रत रहती हैं तो फेरी कैसे लेंगी, और, और भी सारी मैंने कोशिश की है कि पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको दे सकूँ, तो वीडियो में मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मेरे नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो इस बार सावन की सोमवती अमावस्या 17 जुलाई को मनाई जाएगी, क्योंकि ये शुरू हो रही है 16 जुलाई को देर रात दस बजकर आठ मिनट पर और समाप्त हो रही है 18 जुलाई को सुबह बारह बजकर एक मिनट पर। तो उदया तिथि की वजह से 17 जुलाई को सोमवती अमावस्या होगी।
दोस्तों, अमावस्या तिथि का बहुत ही महत्व होता है। ये पितरों की तिथि मानी जाती है। इस दिन जो भी पूजा पाठ हम करते हैं उससे पितृ प्रसन्न होते हैं। अब सावन का महीना है, सावन के महीने में शुक्ल पक्ष पे पड़ने वाली अमावस्या को हरियाली अमावस्या भी कहते हैं। तो इस बार हरियाली अमावस्या और सोमवती अमावस्या एक ही दिन है, मतलब सोमवार को पड़ रही है इसलिए सोमवती अमावस्या है, तो इसका जो है बहुत ही महत्व अधिक बढ़ जाता है। सोमवती अमावस्या के दिन महिलाएँ अपने सुहाग की रक्षा के लिए, अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं, पूजा करती हैं। तो और इस दिन पीपल की 108 फेरी ली जाती है। पीपल की, कुछ लोग के यहाँ पीपल की होती है, कुछ लोग तुलसी की फेरी लेते हैं, तो आपके यहाँ जैसा होता है आप वैसा कर सकते हैं। और इस दिन करना क्या होता है, इस दिन आपको सुबह सवेरे स्नान करके अपने घर के काम से निवृत्त होकर सोलह श्रृंगार कर करके आप शिव मंदिर जाइए। शिव मंदिर में आप, या शिव मंदिर नहीं जा सकते हैं तो आप घर में ही अगर शिवलिंग है या शंकर पार्वती परिवार की फ़ोटो है या मूर्ति, आप उसकी भी पूजा कर सकते हैं। अगर आपके पास शिवलिंग है या मंदिर जा रहे हैं तो आप कच्चा दूध, जल और शहद, घी, दही, चीनी, इनसे भगवान शिव का अभिषेक करें और इसके बाद भगवान को बेलपत्र चढ़ाएं। और जैसे हम भगवान की पूजा करते हैं शिवलिंग पर, अगर हो सके तो किसी ब्राह्मण के द्वारा आप रुद्राभिषेक करा सकते हैं, उसका भी बहुत अधिक महत्व होता है इस दिन। उसके बाद माता पार्वती की पूजा की जाती है। माता पार्वती पर को आप सुहाग चढ़ाइए और सुहाग माता पार्वती को चढ़ाए हुए सुहाग आप खुद भी ले सकते हैं, लेकिन जितना बेहतर होगा आप इसे दान करें। आप किसी धोबन को दे सकते हैं और या फिर आप किसी अपने से किसी बड़ी कन्या को, बड़ी मतलब महिला को दे सकते हैं, ब्राह्मण को दे सकते हैं। तो इस, इस व्रत में सुहाग दान का बहुत अधिक महत्व होता है। इसके बाद फेरी ली जाती है। आप पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है। पीपल के पेड़ के नीचे पहले तो कच्चा दूध मिले मिश्रित जल अर्पित किया जाता है, फिर पीपल के पेड़ की पीपल के पेड़ पर के नीचे घी का दीपक जलाया जाता है और इस दिन सफ़ेद रंग की मिठाई चढ़ाई जाती है या फिर आप घर में खीर बना सकते हैं तो खीर भी पीपल के नीचे आपको चढ़ानी चाहिए और उसके बाद आप चाहें तो कच्चे सूत से और सफ़ेद नहीं लेना है, उसको आप थोड़ा सा हल्दी मिलाकर पीला कर लीजिए। तो हल्दी मतलब कच्चे सूत से फेरी ले सकते हैं या कलावे से ले सकते हैं और जैसे होता है कि कलावा ख़त्म हो गया तो आप सात या ग्यारह फेरी वैसे ले लीजिए और बाकी फेरी आप एक सौ आठ फेरी लेने का महत्व है इसमें तो इसमें जोड़े से फेरी ली जाती है। तो जैसे किसी ड्राई फ्रूट से ले लीजिए, जैसे कि आप मखाने या बादाम हो गया या फिर बिंदी और सिंदूर के पैकेट, उससे भी कई मतलब जिससे भी आप सुहाग ले का मतलब फेरी ले रहे हैं वो आपको फिर बाद में प्रसाद के रूप में थोड़ा खुद ले लेना और बाकी फिर आपको दान करना होता है। और इस दिन फिर पूरे दिन व्रत रखा जाता है और कई जगह पर केवल पूजा करने का व्रत होता है तो आप आपके जैसा होता है आप वैसा कर सकते हैं। ए, बात आती है कि जो लोग नवविवाहिता हैं और जो लोग चाह रहे हैं कि व्रत को उठाना तो क्या वो व्रत उठा सकते हैं? बिल्कुल उठा सकते हैं क्योंकि अधिक मास जो है वो सत्रह अगस्त के बाद शुरू हो रहा है मतलब सत्रह माफ़ी चाहूँगी सत्रह जुलाई के बाद शुरू हो रहा है तो आप सत्रह तारीख से पहले जो भी व्रत है आप उठा सकते हैं। गर्भवती महिलाओं के लिए है कि गर्भवती महिलाएँ फेरी नहीं लेती हैं, आपको केवल आप पूजा करिए और पूजा करने तक अगर व्रत है तो आप व्रत भी रख सकती हैं, लेकिन आप को फेरी नहीं लेनी है किसी भी पेड़ की, चाहे पीपल का हो या फिर आप तुलसी की ले रही हैं तो किसी की भी आपको फेरी नहीं लेनी होती है। और ये थी पूरी जानकारी। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.